बिमार होनावफ फारुखी को परिशान करती हुई दिखाई दी है अब आईशा खान आईशा खान बड़ा दिन्डोरा पीट रही है और एक्चुली मैं ये चीजे भी कर रही है कि मैं तो भाई बहुत सदा प्यार करती थी मैं तो इसके साथ बहुत लॉयल थी इस बंदे ने मुझे धोका दिया जब आप किसी को प्यार करते है न तब वो आपके साथ कितना बुरा करता है एक सौफ्ट कॉर्नर जरूर आपके दिल में जो है उसके लिए होता है पर ये चीज़ मैं मान ही नहीं सकती हूँ कि आईशा खान जो है मुनावर का अच्छा चाहती है मुनावर का वो बुरा चाहती है और उसके आने के बाद मुनावर का बुरा ही हुआ है दिखाई भी दे रहा है मुनावर की तबियत खराब है जिसके कारण जो है वो दिल वाले मकान में ईशा के बैट पे ब्लैंकिट ओड़के लेटे हुए है अब रही बात इसकी आईशा की आईशा जो है बड़ी ही कॉपी कर रही है और रैडी हो रही है विकाज सब लोग लड़किया यहां पर बहुत ज़दा तयार होती है और सूट वूट पहनती है क्यों क्योंकि मुनावर को जो है एथनिक वियर बहुत ज़दा पसंद है जब त तुम्हें उसके सब कोई कॉंटक्टी नहीं रखना तो इंप्रेस करने की किस बात की कोशिश कर रही हो तुम डबल फेस जो है दिखाई दे रही हो मुझे तो आईशा डबल फेस दिखाई दे रही आपका क्या कहना है आप बताएए जाती है रडडी वेडडी होके और उसको उठाती है अच्छो बताओ मैं कैसी लग रही हो हाँ अच्छी लग रही हो तुम थोड़ा लूज है बट अच्छा तो लग रहा है मैं कितनी सुन्दर लग रही हूँ ना ऐसा मलगे ब्राइट कलर ऐसा लग रहा है जैसे बहुत हैवी हो बट यह हैवी नहीं है बट ब्रा तो सच में खुबसूरत लग रही है, पर मुनावर फारुखे की तबियत खराब है, तुम्हें तो रेडी होने से फुरसत ही नहीं है, एटलिस तुम जिसको इतना ज़दा कियर करती हो, इतना ज़दा बोलती है धिंडोरा पेटे जिसके साथ तुम रही हो, उस बंदे को तु तुम बाद में खाल न लेट जाओ, अच्छा बताओ और क्या, तुम क्या सोच रहे हो, सोने आए हो यहाँ पर, तुम क्यों सो रहे हो, यहाँ पर सोते रहो के, इस तरीके की बाते कर रही है भाई, यह बहन, अब क्या कहेंगे, मुझे तो गुस्सा आता है, मैं तो उतारत क्यों आपको गुस्सा आया, तो आप भी उतारिए, इसी के साथ न लेते हैं, अजाज़त, नमस्कार